नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम अपने पुराने iPhone से नए iPhone में अपने सारे डेटा को बड़ी ही आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia. दोस्तों, इस वीडियो में हम अपने इस iPhone 13 Pro Max से इस iPhone 14 Pro Max में डेटा को ट्रांसफ़र करेंगे। इस वीडियो में हम जिस प्रोसेस को देखेंगे उसके लिए हमें किसी भी laptop की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हमें सिर्फ तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आपका पुराना iPhone जिससे आप डेटा को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, आपका नया iPhone जिसमें आप डेटा को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और एक वाईफाई कनेक्शन। अब इस प्रोसेस को करने से पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम जिस भी iPhone में डेटा को ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो एकदम नया होना चाहिए और उसमें इस तरीके का ये हेलो स्क्रीन डिस्प्ले होना चाहिए। अगर आपके फ़ोन में ये हेलो स्क्रीन डिस्प्ले नहीं हो रहा है और आपका फ़ोन एक पुराना फ़ोन है जो कि पहले से ही सेटअप हुआ हुआ है, तो आपको अपने फ़ोन को पहले फैक्ट्री रीसेट करना पड़ेगा। अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करने के लिए आपको उस फ़ोन की सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पर इस जनरल टैब में जाना होगा। जनरल टैब में आप सबसे नीचे ये ऑप्शन देख सकते हैं ट्रांसफ़र और रीसेट iPhone का। जब आप इस ऑप्शन में जाएंगे तो आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेंगे रीसेट और erase all content and setting के। यहाँ से आप इस erase all content and setting वाले ऑप्शन को चूज़ कर लीजिए। अब आप यहाँ पर इस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद अपने इस iPhone को फैक्ट्री रीसेट कर पाएंगे। जब आपका फ़ोन फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा तो आपके फ़ोन पे इस तरीके का ये हेलो स्क्रीन देखने को मिलेगा। अब जब आपको अपने नए फ़ोन में ये हेलो स्क्रीन देखने को मिले तो आप अपने पुराने फ़ोन को अपने नए फ़ोन के पास लेके जाइए और उसके बाद यहाँ पर होम स्क्रीन से ऐसे स्वाइप अप कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर होम स्क्रीन पे स्वाइप अप करेंगे तो आपको अपने पुराने iPhone में इस तरीके का ये पॉपअप मैसेज देखने को मिलेगा कि do you want to set up new iPhone, use your Apple ID to set up your new iPhone for yourself और a child in your family. अब यहाँ पर आप इस कंटिन्यू वाले बटन के ऊपर प्रेस कर दीजिए। जब आप इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिलेगा अपने नए फ़ोन पे वेटिंग फॉर अदर iPhone. अब आप अपने पुराने iPhone को अपने नए iPhone के ऊपर लेके जाइए और इस ब्लू कलर के जो ये सर्किल बन रहा है इसको स्कैन कर लीजिए अपने पुराने iPhone से इस तरीके से। जब आप इस सर्कल को यहाँ पर स्कैन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर अपने पुराने iPhone पे ये मैसेज देखने को मिलेगा गेटिंग थिंग्स रेडी का। अब आपको ये ऑप्शन अपने फ़ोन पे देखने को मिल रहा है continue on your other phone. अब आप यहाँ पर पुराने iPhone पे देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे को ये पूछ रहा है कि who will be using this phone. यहाँ पर आप उस पर्सन को सिलेक्ट कर लीजिए जो यहाँ पर ये नए फ़ोन को यूज़ करने वाला है और उसके बाद इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर अपने पुराने फ़ोन का पासकोड अपने नए फ़ोन में डालना होगा। जब आप अपने पुराने फ़ोन का पासकोड यहाँ पर नए फ़ोन में डाल देंगे तो आपका फ़ोन यहाँ पर सेटअप स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब हमें ये मैसेज देखने को मिल रहा है it may take few minutes to activate your phone. अब आपको यहाँ पर अपने नए फ़ोन में फेस आईडी सेटअप करने का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। चलिए यहाँ पर अभी सेटअप लेटर वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें मैसेज देखने को मिल रहा है कि transfer data from your iPhone 13 Pro Max. यहाँ पर हम इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें एस्टिमेटेड टाइम देखने को मिल रहा है अबाउट वन आवर। तो करीब एक घंटा लगेगा हमारे पुराने iPhone से नए iPhone में डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए। यहाँ पर अब हम इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे। अब हमें ये टर्म्स एंड कंडीशंस वाला ये स्क्रीन देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम ऊपर इस एग्री वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। अब हमें ये स्क्रीन देखने को मिलेगा जिसमें ये हमें देखने को मिल रहा है make this your new iPhone. यहाँ पर हमें ये शो हो रहा है कि कौन कौन सा डेटा हमारे पुराने iPhone से नए iPhone में ट्रांसफ़र होगा।
जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ऐप्स एंड डेटा ट्रांसफ़र होंगे हमारे पुराने iPhone से, हमारी सेटिंग्स ट्रांसफ़र होंगी और हमारे एप्पल वॉच के कनेक्शन भी ट्रांसफ़र हो जाएगा पुराने iPhone से नए iPhone में। तो अब हम यहाँ पर इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे। अब दोबारा से हमें ये स्क्रीन देखने को मिल रहा है keep your iPhone up to date. यहाँ पर भी हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। इस I message and FaceTime वाले ऑप्शन में भी यहाँ पर हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे। अब यहाँ पर मुझे एडिशनल पेज देखने को मिल रहा है जो कि एप्पल बीटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम से रिलेटेड है, क्योंकि यहाँ पर मेरे पुराने iPhone में बीटा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड है। तो यहाँ पर ये मुझसे पूछ रहा है कि आप अपने नए iPhone में बीटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को कंटिन्यू करना चाहते हैं कि नहीं। तो यहाँ पर भी मैं बीटा सॉफ्टवेयर को कंटिन्यू करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन को चूज़ कर लूँगा। लेकिन आपको दोस्तों अपने फ़ोन में ये स्क्रीन देखने को नहीं मिलेगा नॉर्मली। अब यहाँ पर ये हमें इमरजेंसी एसओएस से रिलेटेड ये पेज देखने को मिल रहा है, यहाँ पर भी हम इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। अब अगर आपके पुराने iPhone में आपके नए iPhone से नया सॉफ्टवेयर है तो आपको अपने नए फ़ोन में भी यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट करना पड़ेगा सेम सॉफ्टवेयर वर्जन पे जो आपके पुराने iPhone में चल रहा है। मेरे इस पुराने iPhone में यहाँ पर iOS 16.1 का डेवलपर बीटा 5 चल रहा है, तो यहाँ पर मुझे डेवलपर बीटा 5 अपने नए iPhone में भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो चलिए इसको यहाँ पर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेते हैं अपने नए फ़ोन में। इसके बाद आपको अपने नए iPhone की स्क्रीन पे ये मैसेज देखने को मिलेगा, प्रिपेयरिंग टू ट्रांसफ़र। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे इस पुराने iPhone से नए iPhone में डेटा ट्रांसफ़र का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। इस प्रोसेस में कितना टाइम लगता है वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपके पुराने iPhone से कितना डेटा यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा है। चलिए इस प्रोसेस को कंप्लीट होने देते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पुराने फ़ोन में हमें ये ट्रांसफ़र कंप्लीट का मैसेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अब हम इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा ये नया वाला फ़ोन अब रीस्टार्ट हो गया है और अब हमारे पुराने फ़ोन का सारा डेटा हमारे नए फ़ोन में हमें देखने को मिलेगा। अब अगर आप इस पुराने फ़ोन के डेटा को इरेज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इस इरेज दिस iPhone में कंटिन्यू वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके इस पुराने फ़ोन से सारे डेटा को इरेज कर सकते हैं। अब इसके आगे का प्रोसेस हमें अपने नए फ़ोन में करना है, तो इस पुराने फ़ोन को अब हम साइड में कर देते हैं। अब हमारा फ़ोन यहाँ पर रिस्टार्ट हो गया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें मैसेज देखने को मिल रहा है रिस्टोर कंप्लीटेड का। अब हम यहाँ पर इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे। अब यहाँ पर हमें दोबारा से फेस आईडी को सेट करने का ये मैसेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अभी हम इसको सेटअप लेटर वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। अब हम यहाँ पर अपने एप्पल आईडी के पासवर्ड से यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद हमें ये टर्म्स एंड कंडीशन वाला स्क्रीन देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम इस एग्री वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। अब अगर यहाँ पर आपने पुराने iPhone के साथ आपने एप्पल वॉच को कनेक्ट किया हुआ था तो आपको ये ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा कि do you want to pair the Apple watch with this phone. अभी हम यहाँ पर इस सेटअप लेटर वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे और अपनी एप्पल वॉच को बाद में इस फोन के साथ पेयर कर लेंगे। यहाँ पर अब हमें ये इमरजेंसी एसओएस वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर भी हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पुराने iPhone का सारा डेटा हमारे नए iPhone में ट्रांसफ़र हो गया है। यहाँ पर जो सारी ऐप्स हमारे पुराने iPhone में थी वो अब हमारे नए iPhone में डाउनलोड हो रही हैं। इस डाउनलोड के प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगेगा। अगर हम यहाँ पर फोटोज़ में नज़र डालें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पुराने फ़ोन की फ़ोटोज़ भी यहाँ पर सारी ट्रांसफ़र हो गई हैं हमारे नए फ़ोन में। इसी के साथ साथ यहाँ पर जब हम अपने व्हाट्सएप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि हमारे व्हाट्सएप की सारी चैट यहाँ पर हमारे नए iPhone में ट्रांसफ़र हो गई है। यहाँ पर मेरे फ़ोन में दो व्हाट्सएप इंस्टॉल्ड हैं, एक नॉर्मल व्हाट्सएप और व्हाट्सएप बिजनेस। इन दोनों ही व्हाट्सएप की चैट आपकी ऑटोमेटिकली यहाँ पर अपने नए फ़ोन में ट्रांसफ़र हो जाएगी।
तो इस तरीके से आप बड़ी ही आसानी से अपने पुराने iPhone से अपने नए iPhone में डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।